दीडी पंचाबी देखरे साथे सारे ही दर्शकान दा बहुत-बहुत स्वागत लेके हाज़रा प्रोग्राम खास कबर एक नजर मेहनव जोदकवर खबर चाहे सुबे दी होवे प्रांदी होवे जरूरी है कि उन्ना खबरां दे पिछे दी सचाई जो खबारां दे सुर्किया देविचे छिपी होई हुं दी है बहुत-बहुत स्वागत सीनर पतरकार हमीर सेंग जी दा जी शुक्रिया हमीर जी बहुत-बहुत स्वागत कर दे आई दी खबरा दिस मिख्या शुरू कर दे हैं तो पहली खबर जड़ी पर दानमाती नरिंदर मोदी जी देनाल जुड़ी होई है गलोबल वीक दोहजार वी दा उदगाटन उलाम वलो किता गया और ओदे विच उन्ना दस है कि आलमी मुड सुर जीते दे विच पारद दा वड़ा योगदान होएगा ते उन्ना ने आलमी कंपनिया नो इस दे विच अपना नवेश करन दा खुला सदा देता हमिर जी की ए पूरी खबर बैसे ता काफी लंमे समय तो क्रोना वायरस दे नाल पूरी दुनिया दे विच आर्थिक गतिविदियां भी काफी ज्यादा बंद ने अर्थववस्थ दा डौन चली जा रही है ओवराल बेर जुगारी दा संकट है कारोबार बंद ने और पर फुन दुनिया पदर ते ने कारोबारां दे सोवाल ने ओभी कठे चलाउने पहनगे दू बिना कोई गुजारानी है ओधी रोशनी दे विची एगड़ा गुलोबल वीक दा मामल है के दुनिया पदर ते दस्या जाए के पार्दे विच इन्वेस्टमेंट क्यों जरूरी है पार्दे विच असानी क में है मेरे कहले एक अस लेवल ते भी माने रख दिया क्योंकि पिछले दिना तो चीन नार जो एक लेवल दा टकरा आया पार्द सिरकार ने फैसला लेया के असी चीनी वस्ता जड़िया ने उस पदर दे उत्ते बरतोच नहीं लेया मांगे ता जड़ी एस लेवल दा क्योंकि पार्थ भी और चीन भी दो बड़ीया मारकीट भी ने ते बो बड़े देश भी ने अबादी दे लिहाज नार भी दुनिया दे दो बड़े देश ने और मंडी दे बिच किते ना किते अपनी सपेस जड़ा जगा तलासन दे वासते जे सब दे अप अपना जोर दोर दे दुराने के संकट पैदा हो रहे है गलोबल लेवल दा बिलकुल गलोबल लीडर्शिप जेसे लेवल दी हमारे होने ही सी ओंडे देशां दे पदर ते चुकर जे में अमरीका है अमरीका डावल जू एचो बाहर आ गया है जिसली क्योंकि रास्टर पती ने फैसला क आपता सी डावल जू एचो नाल नहीं जामागे एज दू पहला हो जड़ा इन्वेर्नमेंट दा इसू शी पैरस्क एगरिमेंट सी ओदे तो बाहर आ गया सी गलोबल लेवल दी एक लीडर्शिप के हो जी आउन आले समेच अबर दी है ओ बहुत बड़ा स्वाल है जिते कि बतलब विकास उस पदरते होएगा जिते बाता वरंदा भी ख्यार रखे जाएगा लोगां दे कारोबार चलेंगे रोजी रोटी चलेगी और ओदे चो गलोबल लीडर्शिप के हो जे मर्ज हों दी है ओदे ते पूरी एक जमें केंदे ना गुरुनान के साफ़दा है सरब आडे फ्यूचर दा अजेंडा जेडा जेडा भी देश लेके चलेगा जाप आरत जी उस पास से बल चल दह पार जाईया कि जिड़ा संक्ट होना है और क्या जारिया कि स्तंबर तक भी कृतलों कोरोना वेरस दा जिडर दा दौर चल सकदा है और संक्ट पर यह दोर है इते सारे आनों मिलके समुची मानवतानों भी साड़े देशवासियानों भी और सारे लोकानों मिलके एफट करना पएगा के इदे चो निकले आ जाए ते अगे दी जिद्गी जड़ी वो पटडी ते आजे फेर मुरके जी पारते चाइना जी जड़ी खबर है काफी समेतों सड़े चर्चा दा विशा जेडी बनी हुई है एक वरी फेर तो पारत ने चीन दे गलवान का टीदे लेके जड़े दावे ने उनानों मुड़ो खारज कर देता है अधे आज दोहां देशां दे मत पे दानों लेके जड़ी कूट नितिक पदरदिक मीटिंग है उन होन जा रही है कि ये दन तीजे निकल सकते हैं बिल्कुल बैसे ता जे सोचा जाए तहा सकता हूरते गुलवान का टीदे चीन ने कदे भी दावा नी किता इवन 1902 तो लेके आज तक पर हुने दावा किता है पिशले दिना दे वेचे गुलवान का टीदे वी उस मामन अगर दाट गरा मतलव ऐसे ता गलवाद चल दी रही है कुट्री ते गलवाद चल दी सी जा थोड़ा बहुत किते आपसी बोलको बोल होगे एदू जादा नी सी और इक गल कलिये रहे सपस्ट है के पारते चीन दो बड़े बलुकने एप चीन नूँ भी पता है ते सानू पता है के जड़ी जंग दा पदर है के बड़ी जंग ये कोई भी अफोर्ड नी कर सकता ना किसे हित दे बिच्छा है वोन डिप्लोमेटिक जंग है खास्ता और ते दूजी संसार जंग तो बाद ए पता लागया सबनू के जड़े सिद्धे तारते फोजी तरीके देना जं गालबातरी और डिप्लोमेसी ही सब तो इंपोर्टेंट चीज है एक चंगी शुरू आत होई है पिशले दिना दे विच्छो गालबाद तो बाद बापस जान दी के थोड़ा जा दो किलोमेटर हो पिछे चले गे इदर आगे पर अजे तक क्योंके एक गालता है ही है क्यों जंग हों दी है तक अल्ला उथे फाजियां दा निक्सान नहीं होंदा उधना कारोवार रुक देने बिलकुल उधना बहुत बड़े संकट होर पैदा होंदेने इसलिए दुनिया पदर दे उत्ते होन जंग दे खलाप एक लोक रहे वी है ओवराल दुनिया पदर दे उते क अगर विश्यव दे अंकड़े गाल करीए तक कुल अंकड़े एक करोड तेई लख दे करीब ने बार वद दे खबर ही है कि 70 लख दे 16,000 दे करीब जड़े ओ लोग ठीक होई ने अगर असी पार दे अंकड़े गाल करीए तक अंकड़ा 7,87,000 दे नेड़े है और एदे दो टाइप दे नजरिये ने एक नजरिया था है कि लोग कानू ड्रा देन बाला है सहम आला है इधनार ता बिल्कुल दुनिया तवाओ जो मारे जाओंगे बच के रहो अंदर रहो एक नजरिया एक कुछ भी नहीं होना कोई फरक नहीं पेंदा जिमें मर जिमें लाद दोन दोना दी वजया है थोड़ा एक बिचला रस्ता जड़ा हुनदा है कि चौक्सी रखनी बहुत जरूरी है जिनने भी कोई प्रोटो कोल ने जिननियां भी कोई चीज जहां जड़े साइंटिस्ट जहां सहेल सेथ डिपार्टमेंट दे लोग जो गाइडलाइन जने देने उ और आइना डरते सहम दे विच भी नी क्योंकि ओधेना बहुत बंड़ा फिर दूजा खपा खड़ा हो जन्दा एक रजगार दा कारोबारा आंदा बाकी दे किते आंदा उधेना बिलके चलन दा सुनाना हां इक गाले भी साबत हो चुकी है दुनिया ने भी साबत कीती है सा सेम्टम नहीं आएक है कड़ी खुने करेंड़ा जाके में जाहरे हैं उधा खतरा बरकरार और शाट खर आउट करना है किस तरीक पर यह चाहिए सवाल है यह उमीद ता रखी उजानी चाहिए के हाड़ी हाड़ी क्या जा रहे है के जड़ी हार्ड कमेनों दी गलापा इम्यूनिटी दी गल कर दे हैं उत हो जान दी है जो दुबा दे अपने आप वैरस दा असर खतम हो जान दा है लोको दी अमीद कर दे जी बैक्सिनेशन ते भी ज केस के सामने नहीं आए के उस पूरे सी जन्दे बेच लोको उस लेवल ते गल कर रहे ने पर होन जड़ा कुछ केस जड़े आ रहे है ने एस लेवल ते एक ता जड़े फ्रंट चे कम कर दे लोकों ने ओ सेथ पागदे कर्मचारी ने डॉक्टर ने पुड़सवाले ने इनने अफसरां दे जड़े नंबर आया है सामने के उदर चे बड़े सीनियर अफसर भी डिप्टी कमिशनर, SSP, SDM ते एस लेवल दे बंदया नू इदा मतलब भी इककार्म ता ए भी है के हो सकदा हो दफ्तर खुले खोन करके के दुझे नो मिलना गिलना जादा बद गया उस लेवल दी साब दा नहीं जा परिकास नहीं रख्या जा सके है दूजी गाल शायद इक गाले भी हो दिया के कई वार मीटंगा दे विच भी प्रवपर ख्याल नहीं रहनदा जाओ उस पदर दे उत्तर गाले और जे कर एस पदर ते चल दा क्योंके बड़े बड़े लोक जिनने को टेस्ट होए ठाले रिलमे से तो पदे उस पागे लोक है उसी नहीं आहे और अगले से आप से पदे मढ़े एक जिरू हो बैड़े tamam के दी इखुआब पर क्योंके लाग दी बुमारी है और लाग दी बुमारी दा खत्रा हमेशा दूजिया नो जादा देखा जानदा उदली तेहात जादा बरती जानदी है उनु जरूर देखना पएगा और एदा एस लेवल दे एक समुहिक फैसले गवर्मेंट ऑफ इंडिया लेवल ते सूब जरूर पार्टिस्पेट करा ले आ जाए जिडियां पंचैता ने जडियां लोकल वाडीज ने जड़े कलब ने जड़े बखवख टाइप दे उन्हानु सथानक जम्यवारी दे के उन्हादी सरगार में समूलियत नाड कर लेई जाए ता शायद काफी मदद मिलेगी एस न सब्सक्राइब नाल दी नाल अगर सी पारदे सेत मंत्री ओ एस डी रजेश पूशन जी दी गाल करी है हमीर जी ओना दा वी ब्यान सामने आया के पारदे विचे जड़ा कम्यूनिटी ट्रांस्मिशन है ओदा कोई जड़ा खतरा वो सामने नहीं हो दा क्योंकि जो ठीक होन क्योंकि दार है ओजड़े करोना दे मरीज है ओदे मकाबले काफी तेज है मतला कम्यूनिटी दी जड़ी इन्वालमेंट है जा ओओ कही कदो जान दी है ओज जान दी है कि जड़ो ऐस तरीके दिन आड़े फैलन लग जे के सानू पता ही ना होबे मैंनों होया किस हो है जिनन आड़ी ना एक आल जरूरा के कुछ लाक्यां दे विचे लगदा है जिमें कम्यूनिटी लेवल ते जिमें एक पूरे महल लाई एक पूरे छोटे कस्वे दे विचे लेवल दा फैल और ब्यापक पंदर थे ता जे नजर नहीं होंदा के किते भी देश दे भी सारे किते ही कुछ लोकालिटी जने खास गल्ला ने ऐसे करके के फैसला यह भी होया पिछले प्रदान मंतरी ना जड़े चीप मिनिस्ट्रा दी मेटिंग है पंजाब ने भी ओ एस एंगल नो लेया है कि जिते किते पारिटिकुलर केस ने उससे उत्थे ही फोकस किता जाए उन्हों फोक कोविट दे चल दे हैं जिते सरकार से नो लेके हदाइतां जारी कर रही है उत्थे बच्चेयां देप वेखनों भी सामने रख्या जा रहा हुआ हूँन मुक मंतरी दा ब्यान सामने आया कि उन्होंने किया के युनिवर्स्टी दे कॉलेडिया जडिया प्रिख्यावाने उ परोद बद UGC ने गाइडलाइन जारी करती हैं कि ए जड़े अग्जाम ने प्रिख्यामा ने जुनिवर्स टियारों कॉलज दिया एक करवा हूँ ते पर साड़े चीबनिस्टर ने एक है कि नहीं एते महाल नहीं है जे प्रिख्यामा कराउन दा इसी नहीं कराउन पर पिछरोधी असेस्मेंट कर सकते हैं कि पर शेदरान की पड़े हैं जा ए वी एक तरीका के जमें अजकल दे भी रही जाने जुनिए जुनिए असाइनमेंट्स दे रही हैं कि तुसी करो आउसाइनमेंट्स दे दो उन्हों नेक्स्ट कलास दे बिच कीता जा सकता है ते एक वाजव है क्योंकि कोई खास अलात हों देने खास अलात चे खास फैसले लेने पहन दे बिलकुल ते चीप मिनिश्टर मेंनू लगदा के एक अलब वाजव है जिठी लिखना कोई दलील भी आए पिछे ते ताथ भी ने ते तो आन्नु ए फैसला कर लेना चाहिए आगले ज अगली खाबर आल वादियां जी खाबर जी जड़े उत्तर प्रदेश ने मोस्ट वांटेड गैंस्टर विकास दूबे नाल सबंदित है उनना नू कल नाट की टंग दे नाल गिर्फतार किता पया और कानपूर दे विच आठ पुलिस मुलाजमा दी कतल दे विच ओना दी जड़े गिर्फतारी है वो कीते गई सी पर एदनाल एक जुड़ी ख़वर हुन भी जो सूतरा तो पता लगिये के उनना दा इनकाउंटर हो चुका है किन्नी के साचे ख़वर ते असल ख़वर की है असल दे बिच ए है के जड़ा विकास दूबे सी बहुत जंग ची काफी अबर नायने स्टार्ट कीता तो पर कॉंसलर बढ़ गया मले लड़ना चौंदा सी नहीं बढ़िया बाकी है पर एक ताकत आगी आर्थिक ताकत ते पसल मसल पावर जीनू अपा कहने है ओ कठी कीती गैंगैस्टर दे रूप दे बिच चला गया इदे दू पहला भी साथ प करेहा सी ते जाके मदपर्देश देक मंदर दे विचों पड़ेया दोनों टाइप दिया गल्ला आ रही है सी के ने सुरंडर कीता है कुछ लोग कह रहे सी किसे पोलिटिकल लीडर दे थूरू सुरंडर कीता है पर असनु कहता हुथ आ जो पड़ लेओ ते मदपरदेश तो पर मैंनु लग दा के इदे विचे कई होजी अगला जिवे एक पराणा भी तो अडेके जाद होना एक कुडी नाल रेप केस होया सी जदो बंदा फड़ेया गया था पर उत्थ ही लिया के सीनों क्रियेट करके ते बंदा इक इंकाउंटर होया और वोदे ते रोड़ा विय पर इदे नाल दी नाल एक दूजी साइड भी सोचन दा सुआल होंदा है के देशना सब दांते देशने कनून ने एक परसीजर बनाया होंदा है ते ओ परसीजर दे अकॉर्डेंगली जे कर तुसी जलो के आज ता दो बंदे करीमिन अलने बहुत जादा कालू फिर ओ लिब जानदा है किसे तरीके नाल इननी पूरुस्तो हो हत्यार को लेंदा है इस वाल है गे ने अपने आप चुक पर रूल ओफ लाग ते सब्दा आंदी जड़ी सपेट है उप्रियोर्टी होनी चाहिए और तरजी होनी चाहिए ते ओ तरजी दे नाले देश जड़ा बेतर कोई जड़े देश दे ले अधकारां दे सवाल ए 从्निया दे पीस मिलें के चल जड़े बहुत सैंटिमेंट कई बिजली उपवोगता जड़े ने उना नूलके, पावर काम दे उपवोगता ने परशानिया था सामना करने, एक खबर सामने एक्षास देन दी मीटर रीडिंग दे जड़े बेल है, उना लई सिरध बने होई ने? कि है हमीर सिंग जिपोरी कबर है। कि छोटे जी तुसी गलती कहके नहीं सार सकने उदर ली जिम्में बरीता है। और दूजी गाल एवी है कि पंजाब दे भीजली रेट पहले हैं भी बहुत है। मतलब गवांडी राज्या नालों भी जादाने लोग कोसगाल करके भी तोड़े बहुत प्रशान है। मतलब पावर कावम और पंजाब गवर्मेंट नालों भी जाज करके जिम्में बरीता होनी चाहिए। और लोग कान दे जड़े नूँ गए बेल ने उबेडरा करके ते उना दी जैनुआन कोई तरीका लबना चाहिए जी देना रोनानों जाएज बेल जड़े ने ओ सामने आ सका। जे आसे खबरान दी समेक्या हमीर सेंग जी एतने समेट दे हैं तुसी साड़े स्टूडियो दे वेच चाहिए साड़े दर्शकांदा साड़े इस प्रोग्राम देनाल जुड़न ली बहुत बहुत तानवाई।